नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज 18 फरवरी दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। 22 फरवरी को Begusarai में लग रहा रोजगार मेला। KK Pathak अब शिक्षकों के साथ साथ निरीक्षण अधिकारियों पर भी दिखा रहे सख्ती। अब आसानी से बनेगा passport. भागलपुर के अंतर्गत प्राचीन विक्रमशिला की खुदाई में मिले तिब्बती मंदिर जैसे भवन के संकेत। रामलला के दर्शन से लोगों की सहूलियत को देखते हुए शुरू हुई यह सुविधा। बिहार के इन जिलों में हो सकेंगे एएनएम, जीएनएम और बीएससी नर्सिंग। राजकोट में तीसरे टेस्ट मैच में यशस्वी जायसवाल ने दिखाया शानदार प्रदर्शन। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। तकनीशियन के 9000 पदों पर रेलवे ने निकाली भर्ती। तकनीशियन के 9000 पदों पर रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया 9 मार्च से शुरू होगी और आवेदन करने की अंतिम तारीख 8 अप्रैल होगी। इस भर्ती के लिए इच्छुक उम्मीदवार 9 मार्च से आवेदन कर सकेंगे। यह आवेदन आपको आरआरबी के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर करना होगा। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम आयु सीमा 33 वर्ष और 36 वर्ष रखी गई है। इस आवेदन के लिए आपसे आवेदन शुल्क के रूप में पाँच सौ रुपए लिए जाएंगे। हालांकि आरक्षित उम्मीदवारों को इसके लिए दो सौ पचास रुपए ही देने होंगे। इससे संबंधित शैक्षणिक व अन्य जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना को देख सकते हैं। बिहारी पैटर्न में आज हम बात करेंगे Lauria Nandangarh के बारे में। ये स्थान बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में एक छोटा सा नगर है। इस नगर में आपको कई विशाल स्तंभ देखने को मिल जाएंगे, जिसका निर्माण मौर्य सम्राट अशोक द्वारा करवाया गया था। यह स्थान नरकटियागंज से 18 किलोमीटर दूर बूढ़ी गंडक के किनारे स्थित है। पर्यटकों के लिए यह स्थान सालों भर शानदार पर्यटन का केंद्र बना रहता है। यहाँ की खूबसूरती देखते बनती है। यहाँ आपको अशोक के शिलालेख और स्तूप भी मौजूद देखने को मिलेंगे। यह स्थान बौद्ध धर्म से संबंध रखने वालों के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इतिहास को समझने का शौक रखने वालों के लिए यह स्थान सबसे बेहतरीन है। 22 फरवरी को Begusarai में लग रहा रोजगार मेला, आठवीं पास भी ले सकते हैं भाग। Begusarai में 22 फरवरी को रोजगार मेला लगने वाला है। ये मेला सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक संयुक्त श्रम भवन कैंपस में लगने वाला है, जहां 10 कंपनियां लोगों को रोजगार देने पहुंचेंगी। इस रोजगार मेले में हजार से भी अधिक युवाओं को रोजगार मिलने की संभावना है। इस मेले में वे सभी युवा भाग ले सकते हैं जिन्होंने आठवीं पास के साथ साथ स्नातक, आईटीआई, डिप्लोमा या बीटेक किया हो। इन सभी युवाओं का चयन इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। इस रोजगार मेले में भाग लेने के लिए आपको N C S dot G O V dot in पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ आने वाले सभी उम्मीदवार अपने साथ जरूरी दस्तावेज लेकर आएंगे। इन जरूरी दस्तावेजों में आधार कार्ड, पैन कार्ड, शैक्षिक प्रमाण पत्र, मार्कशीट और passport साइज रंगीन फोटो होने चाहिए।
अब आसानी से बनेगा passport. आप लोगों को passport बनवाने के लिए इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दरअसल विदेश मंत्रालय द्वारा इसकी पहल की गई है। इस नई पहल के तहत आपके अनुरोध पर क्षेत्रीय passport कार्यालय patna की टीम आपके दरवाजे पर पहुंचेगी। यहाँ आपके कागजात सही पाए जाने के बाद आपको ऑन the spot passport मुहैया करवा दिए जाएंगे। इसके लिए वरीय अधिकारियों की टीम क्षेत्रीय passport कार्यालय की तरफ से तैयार किए गए हैं। बता दें कि इस सुविधा को लेकर जल्द ही ट्रायल शुरू होगा और एक मार्च से आम लोगों को भी ये सुविधा मिलनी शुरू हो जाएगी। बता दें कि patna के अलावा ये टीम जिलों में और जरूरत पड़ने पर गांव में भी passport बनाने के लिए पहुंचेंगी। passport कार्यालय इस टीम को उन सभी जगहों के लिए रवाना करेगी जिन जगहों से अधिक passport की मांग की जा रही है। बता दें कि passport बनवाने के लिए आपको आधार कार्ड, मैट्रिक का प्रमाण पत्र, अस्थायी पता युक्त पहचान पत्र और दो फोटो की जरूरत पड़ेगी। Lok Sabha चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करने patna आ रही भारत निर्वाचन आयोग की उच्च स्तरीय टीम। भारत निर्वाचन आयोग की उच्च स्तरीय टीम Lok Sabha चुनाव की तैयारियों की समीक्षा के लिए patna सोमवार को आने वाली है। समीक्षा के लिए आने वाले इस उच्च स्तरीय टीम में मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार और दोनों निर्वाचन आयुक्त अनूप चंद्र पांडे व अरुण गोयल भी पहुंचेंगे। साथ ही वरीय अधिकारियों की टीम भी इनके साथ आने वाली है। बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के कार्यालय को आयोग ने पल पल के कार्यक्रम का निर्धारण करते हुए इसकी सूचना भेज दी है। बता दें कि सोमवार को patna आने वाले ये टीम Lok Sabha की तैयारियों की समीक्षा करेंगे। जब उच्च स्तरीय ये टीम बिहार के patna आएंगी तो साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी और पुलिस के नोडल और झारखंड के अर्धसैनिक बलों के नोडल अधिकारी के साथ बैठक भी करेगी। KK Pathak अब शिक्षकों के साथ साथ निरीक्षण अधिकारियों पर भी दिखा रहे सख्ती। शिक्षा व्यवस्था के सुधार में लगे KK Pathak फिर से सख्त होते नजर आ रहे हैं। दरअसल शिक्षकों और बच्चों के साथ साथ ये जांच अधिकारियों पर भी नकेल कसने की तैयारी कर रहे हैं। बता दें कि अब ये जांच अधिकारी स्कूल में किए गए जांच की केवल रिपोर्ट ही भेजते थे, लेकिन अब ये रिपोर्ट के साथ साथ फोटोग्राफ भी भेजेंगे। बता दें कि इस बात के निर्देश वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को KK Pathak द्वारा दिए गए हैं। उन्होंने कहा है कि सभी निरीक्षण पदाधिकारी और कर्मी सुबह साढ़े आठ बजे विद्यालय निरीक्षण के लिए उपस्थित होना सुनिश्चित करें। फिर उसके बाद सुबह नौ बजे विद्यालय में शिक्षकों के साथ फोटोग्राफ लेकर उसी वक्त ग्रुप में भेजना सुनिश्चित करें। रामलला के दर्शन में लोगों की सहूलियत को देखते हुए शुरू हुई ये व्यवस्था। बिहार के साथ साथ देश के अन्य कई राज्यों से लोग अयोध्या रामलला के दर्शन के लिए लालायित हैं। लाखों श्रद्धालुओं की भीड़ अयोध्या पहुंच रही। लंबे इंतजार के बावजूद भी लोगों को सही ढंग से रामलला के दर्शन करने को नहीं मिल पा रहे हैं। अब अब इसी कड़ी में लोगों की सुविधा के लिए सुगम दर्शन और विशिष्ट दर्शन की दो नई श्रेणी तीर्थ क्षेत्र द्वारा तय की गई है। इस श्रेणी में श्रद्धालुओं को सुबह सात बजे से रात के नौ बजे के मध्य दो दो घंटे की छह अलग अलग स्लॉट दी जाएंगी, जहां इस श्रेणी में जिन भी श्रद्धालुओं ने पास निर्गत करवाए थे उन्हें बुकिंग स्लॉट के निर्धारित समय पर पहुंचना होगा। यदि वे ऐसा नहीं करते हैं तो उनके पास को निरस्त कर दिया जाएगा। बता दें कि सुगम दर्शन के लिए श्रद्धालुओं को तीन सौ रुपये और विशिष्ट दर्शन के लिए डेढ़ सौ रुपये देने होंगे। शनिवार को इस व्यवस्था को लागू कर दिया गया है।
Veer Kunwar Singh विश्वविद्यालय के अधीन आने वाले सभी कॉलेज होंगे डिजिटल। Veer Kunwar Singh विश्वविद्यालय के अधीन जितने भी कॉलेज आते हैं सभी को डिजिटल करने की तैयारी है। विवि प्रशासन द्वारा भी कॉलेज को डिजिटल बनाने की दिशा में कदम बढ़ा रहा। विश्वविद्यालय में डिजिटल आधारभूत ढांचे को मजबूत करने के लिए योजनाएं बनाई जा रही हैं। साथ ही कॉलेज मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम भी इन कॉलेजों को डिजिटल करने के लिए लागू किया जाना है। विवि प्रशासन द्वारा इसके लिए टेंडर भी जारी कर दिए गए हैं। उम्मीद है कि विवि प्रशासन द्वारा मार्च माह के दूसरे सप्ताह तक टेंडर की इस प्रक्रिया को पूरी कर दी जाए। इसके बाद कॉलेज और उसके सभी कार्यालय पूरी तरह से डिजिटली काम करेंगे। इसका लाभ कॉलेज के बच्चों को भी होगा। उन्हें हर छोटी चीजों के लिए कॉलेज कार्यालय की भागदौड़ नहीं करने पड़ेंगे। बिहारी बर्थडे में आज हम बात करेंगे Nalin Vilochan Sharma के बारे में। इनका जन्म आज के ही दिन यानी 18 फरवरी वर्ष 1916 में patna में हुआ था। ये patna विश्वविद्यालय के हिंदी प्राध्यापक, हिंदी लेखक और आलोचक थे। हिंदी में नाकेबाद आंदोलन के तीन पुरस्कर्ताओं में इनका नाम भी शामिल था। इनकी चित्रकला में भी गहरी रुचि थी। ये हिंदी संसार को नए ढंग से अपने प्रखर आलोचनात्मक लेखों, साहित्यिक टिप्पणियों और पुस्तकों समीक्षाओं के जरिए आंदोलित करने में सफल हुए थे। इनके द्वारा लिखे गए कहानियों में विष के दांत, दृष्टिकोण, मानदंड और साहित्य का इतिहास दर्शन शामिल है। बिहार के इन जिलों में हो सकेंगे एएनएम, जीएनएम और बीएससी नर्सिंग। भारतीय नर्सिंग परिषद के दिशा निर्देश के मुताबिक एएनएम, जीएनएम और बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम शुरू करने की अनुमति बिहार सरकार ने नर्सिंग संस्थानों को दे दी है। 16 फरवरी को इस, इस संबंध में राज्य स्वास्थ्य विभाग द्वारा अधिसूचना भी जारी की गई थी। इस अधिसूचना के मुताबिक सभी सत्रह नर्सिंग में कुल दस सौ बीस सीट होंगे, जहां एएनएम दो साल का डिप्लोमा पाठ्यक्रम है, वहीं जीएनएम तीन साल का और बीएससी नर्सिंग चार साल का स्नातक डिग्री कार्यक्रम है। अधिसूचना में कहा गया है कि आईएनसी और बिहार सरकार के दिशा निर्देशों के मुताबिक नौ संस्थानों एएनएम पाठ्यक्रम मुहैया कराएंगे, चार संस्थान जीएनएम पाठ्यक्रम पेश करेंगे और चार संस्थान बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम पेश करेंगे। बता दें कि मंझौल, madhepura, नौगछिया, पालीगंज, पकड़ी दयाल, रक्सौल, फूलपरास, धमदाहा और बायसी में स्थित संस्थान एएनएम पाठ्यक्रम संचालित करेंगे। वहीं मधुबन, मोतिहारी, nalanda और नवादा में स्थित संस्थान जीएनएम और पूर्णिया, बेतिया, saran व muzaffarpur जिले में स्थित संस्थान बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम प्रदान करेंगे। भागलपुर के अंतर्गत प्राचीन विक्रमशिला की खुदाई में मिले तिब्बती मंदिर जैसे भवन के संकेत। बीते कुछ दिनों से बिहार के भागलपुर के अंतर्गत मौजूद प्राचीन विक्रमशिला के अवशेष जंगलेश्वर टीला की खुदाई चल रही है। इस खुदाई में कई तरह की चीजें सामने आ रही। इस खुदाई में तिब्बती मंदिर जैसे भवन के संकेत भी पुरातत्व विभाग की टीम को देखने को मिले हैं। इस संबंध में खुदाई स्थल पर उपस्थित भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग के अधिकारियों ने बताया है कि जंगलेश्वर टीले की खुदाई होने से विक्रमशिला से जुड़ी और भी कई चौंकाने वाली जानकारी मिलने की संभावना है। बता दें कि खुदाई के दौरान आगे और भी विक्रमशिला से जुड़ी इतिहास की कई परतें खुल सकती हैं।
बिजली के मामले में अब PMCH बनेगा आत्मनिर्भर। बिहार के जाने माने अस्पतालों में से एक PMCH में बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। इन अस्पताल में इलाज से लेकर पानी, बिजली और पार्किंग समेत अन्य कई सुविधाएं दुरुस्त करने की तैयारी चल रही। साथ ही PMCH में पहला ग्रीन ग्रिड बनाए जाने की बात भी सामने आई है। बता दें कि 27 फरवरी को इसका शिलान्यास CM Nitish Kumar करने वाले हैं। PMCH में ऊर्जा संचरण के क्षेत्र में बन रहे इस पहले ग्रिड के निर्माण में करीब 250 करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं। इसके निर्माण के बाद बिजली के मामले में PMCH अब आत्मनिर्भर बन जाएगा। गैस इंसुलेटेड सिस्टम का इस्तेमाल इसके निर्माण में किया जाने वाला है, जिसकी मदद से बिजली के साथ सौर ऊर्जा भी इस्तेमाल में आएंगे। आपको बता दें कि नए भवन में 20 विभाग की ओपीडी सेवा 27 फरवरी को शुरू होने वाली। ग्रिड के निर्माण से 5200 बेड के बन रहे इस PMCH में बिजली की कमी नहीं होगी। दंगल में छोटी बबीता फोगाट की भूमिका निभाने वाली सुहानी भटनागर ने दुनिया को कहा अलविदा। गीता और बबीता फोगाट पर बनी दंगल फिल्म तो आप सभी को याद होगी, जिसमें आमिर खान भी मुख्य भूमिका में नजर आए थे। इस फिल्म में छोटी बबीता फोगाट का किरदार अभिनेत्री सुहानी भटनागर ने निभाया था। इस वक्त अभिनेत्री सुहानी भटनागर के फैंस के लिए बुरी खबर सामने आई है। दरअसल बीते ही दिन सुहानी का निधन हो गया। इन्होंने दिल्ली के एम्स में अपनी आखिरी सांस ली है। कल फरीदाबाद में उनका अंतिम संस्कार कर दिया गया है। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक अभी हाल में सुहानी के पैर में फ्रैक्चर आ गया था। इस इलाज के लिए वे दवाएं ले रही थी और दवाओं का कुछ साइड इफेक्ट हुआ था। कथित तौर पर उनके शरीर में तरल पदार्थ जमा होने और शायद यही उनके निधन का कारण भी बना। आज का मौसम रहेगा शुष्क। बिहार में एक बार फिर से मौसम में बदलाव की बात सामने आ रही। दरअसल आने वाले दिनों में बिहार में मौसम विभाग द्वारा बारिश की संभावना जताई गई है। साथ ही कहा गया है कि प्रदेश में कई जगहों पर आंशिक रूप से बादल और कोहरे देखने को मिल सकते हैं। मौसम विभाग द्वारा बारिश की ये संभावनाएं बिहार के कई हिस्सों में 20, 21, 22 और 23 फरवरी को जताई गई है। हालांकि आज प्रदेश का मौसम शुष्क रहने वाला है। प्रदेश का अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री और न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री रहने की बात कही गई है। रोटरी क्लब ऑफ कंकड़बाग की ओर से आयोजित कार्यक्रम में 60 लोगों को मिला फायदा। बीते दिन शनिवार को रोटरी क्लब ऑफ कंकड़बाग की ओर से लाही बाग गांव बस स्टैंड के पास हेल्थ चेकअप एवं अवेयरनेस कैंप का आयोजन किया गया। कैंप में ब्लड शुगर एवं ब्लड प्रेशर के साथ साथ मोतियाबिंद के मरीजों की भी जांच हुई है। कार्यक्रम में 60 लोगों ने फायदा उठाया। मोतियाबिंद के मरीजों के लिए रोटरी क्लब ऑफ कंकड़बाग समय समय पर मुफ्त में ऑपरेशन करवाता है। इस आयोजन में फिजिशियन डॉक्टर शंकरनाथ, भौतिक चिकित्सक डॉक्टर सुजीत कुमार, होम्योपैथिक चिकित्सक doctor Santosh, PDG doctor Rakesh, secretary Govind, president Shambhunath, Niranjan Dharmveer एवं रविशंकर जी ने अपना अहम योगदान दिया। आयोजन वरिष्ठ समाज सेवी बैजनाथ प्रसाद एवं समाज सेवी नरेश प्रसाद के सहयोग से संपन्न हुआ।
आर्थिक अपराध इकाई सत्ताधारी विधायकों को राजद द्वारा खरीदने के मामले में भी करेगी जांच। अभी हाल में ही जदयू और बीजेपी ने राजद पर विधायकों के खरीदने का आरोप लगाया था। अब इसी मामले पर जांच करने की खबर सामने आ रही। इस मामले में अब आर्थिक अपराध इकाई भी आ चुकी है, जिसे इस केस की जिम्मेदारी सौंपी गई है। डीएसपी को जांच एजेंसी द्वारा इस केस का आईओ बनाया गया है। पुलिस मुख्यालय को patna के एसएसपी ने इस मामले में कई पहलुओं पर विशेषज्ञ एजेंसी से जांच कराने को लेकर पत्र लिखा था, जिसके बाद आर्थिक अपराध इकाई को इस मामले की जिम्मेदारी सौंपी गई। सत्ताधारी विधायकों के खरीद फरोख्त के मामले को लेकर कोतवाली थाने में जदयू विधायक सुधांशु शेखर ने केस दर्ज करवाए थे। राजद मंत्रियों पर लगाए जा रहे भाजपा के आरोप के बाद राजद नेता मनोज झा का बयान। महागठबंधन की सरकार के दौरान राजद कोटे को जो भी विभाग मिला था, उन सभी विभागों पर जांच की बात चल रही है। राजद कोटे के मंत्रियों पर लगे भ्रष्टाचार के आरोप के बाद राजद नेता मनोज झा का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि जो अस्पताल बेहतर हो गए, उन अस्पतालों को फिर से बदतर हालात में ले जाएंगे। फ्लाईओवर के नीचे की जमीन बेकार पड़ी थी, वहां बच्चे अब खेल सकते हैं, उसे खत्म कर देंगे। जो मानदेय बढ़ा आशा, रसोईया, ममता, उसे खत्म कर देंगे। ये जांच नहीं नीतीश कुमार की घबराहट है, क्योंकि बिहार में एक मैसेज चला गया है जिसे मैं बार बार कहता हूं, नौकरी बोलिए बच्चा युवा जवाब देता है तेजस्वी, अस्पताल बोलिए तेजस्वी, मानदेय बढ़ाना तेजस्वी, टूरिज्म पॉलिसी तेजस्वी। तो यह जाहिर तौर पर इससे नीतीश कुमार को दिक्कत हो रही है। ओवैसी ने kishanganj स्थित एएमयू के फंड रिलीज नहीं होने को लेकर इन दलों पर कसा तंज। दो दिवसीय दौरे पर kishanganj पहुंचे एआईएमआईएम अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने केंद्र सरकार से kishanganj के चकला में स्थित अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए फंड रिलीज करने की मांग की है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के निर्माण से सीमांचल ही नहीं बल्कि पूरे बिहार के युवाओं को फायदा मिलेगा। इस दौरान उन्होंने जदयू, राजद और कांग्रेस तीनों पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि तेजस्वी जब सत्ता में नहीं थे तब इस मामले का बहुत जिक्र हुआ, लेकिन सत्ता में आने के बाद सभी भूल जाते हैं। अपने इस बयान के दौरान उन्होंने शाखा निर्माण में हो रही देरी का जिम्मेदार भाजपा और कांग्रेस को ठहराया। साथ ही उन्होंने कहा कि राजद, कांग्रेस और जदयू की वजह से बिहार में बीजेपी बढ़ रही है। राजकोट में तीसरे टेस्ट मैच में यशस्वी जायसवाल ने दिखाया शानदार प्रदर्शन। राजकोट में तीसरा टेस्ट मैच देखने को मिल रहा। इस मैच में इंडिया अभी मजबूत स्थिति के साथ खेल रहा है। बता दें कि भारतीय टीम की बढ़त खेल खत्म होने के साथ ही 322 रन की बढ़त हो चुकी है। इस इस मैच में यशस्वी जायसवाल शानदार पारी खेलते नजर आए। इन्होंने शानदार शतक के साथ टीम इंडिया को बड़े स्कोर तक पहुंचा दिया है। शुभमन गिल का भी अच्छा प्रदर्शन देखने को मिला। इन्होंने इस मैच में अर्धशतक लगाए हैं। स्कोर बोर्ड पर मैच खत्म होते ही टीम इंडिया का स्कोर एक सौ छियानवे पर दो हो गया है।
कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के ही दिन वर्ष 1614 में जहांगीर ने मेवाड़ पर कब्जा किया था। आज के ही दिन वर्ष 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना लंदन में की थी। आज के ही दिन वर्ष 1911 में एयर मेल की पहली आधिकारिक उड़ान इलाहाबाद में हुई थी। इस दौरान विमान से पहली बार डाक पहुंचाने का काम भारत में हुआ था। आज के ही दिन वर्ष 1946 में शाही नौसेना विद्रोह मुंबई में हुआ था। आज के ही दिन वर्ष 1971 में भारत और ब्रिटेन के बीच उपग्रह संपर्क कायम हुआ था। आज के ही दिन वर्ष उन्नीस सौ उनासी में अमेरिका ने भारत को सोलह करोड़ रुपए का चेक दिया था, जो दुनिया की सबसे बड़ी रकम का चेक माना जाता है। आज के ही दिन वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में सी सुब्रमण्यम को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। आज के ही दिन वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत और बांग्लादेश के बीच बस सेवा पर समझौता हुआ था। साथ ही भारत और पाकिस्तान के बीच थार एक्सप्रेस आरंभ हुए थे। वर्ष 2008 में आज के ही दिन भारतीय रिजर्व बैंक ने स्विस बैंक यूडीए एजी को देश में कारोबार करने की अनुमति दी थी। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे सीबीएसई परीक्षा को लेकर वायरल हो रहे इस लेटर के बारे में। अभी सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा चल रही है। अब इसी बीच एक लेटर वायरल हो रहा। इस वायरल हो रहे लेटर को सीबीएसई बोर्ड का बताया जा रहा है। यह पत्र सीबीएसई से मान्यता प्राप्त सभी स्कूल के लिए लिखा गया है, जहां परीक्षा के एग्जाम डेट बदलने की जानकारी दी जा रही है। लेकिन आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही ये लेटर एकदम फेक है, इसमें कहीं से कोई सच्चाई नहीं है। सीबीएसई द्वारा ऐसा कोई भी लेटर जारी नहीं किया गया है जहां परीक्षा की तिथि में बदलाव की बात की जा रही हो। बता दें कि इस लेटर को पीआईबी फैक्ट चेक ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स पर शेयर किया है, जहां साफ तौर पर इस पत्र को फर्जी करार दिया गया है। इसलिए वायरल हो रहे इस लेटर से सतर्क रहें। आगामी चुनाव को लेकर मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार का बयान। आगामी चुनाव को लेकर मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि चुनाव आयोग 2024 के संसदीय चुनाव और राज्य विधानसभा चुनाव कराने के लिए पूरी तरह से तैयार है और सभी तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। बता दें कि ये मतदान कितने चरणों में होंगे, इसके आधिकारिक घोषणा चुनाव आयोग द्वारा दी जाएगी। बता दें कि साल 2014 में जब चुनाव हुए थे तब यह चुनाव 9 चरणों में आयोजित हुए थे। साल 2019 के दौरान ये चुनाव 7 चरणों में पूरे किए गए थे। एआई के भ्रामक प्रयोग को रोकने के लिए ये कंपनियां करेंगी मदद। एआई का भ्रामक प्रयोग हर किसी के लिए नुकसानदेह है। भ्रामक कंटेंट और डीप फेक जैसे मामले हर किसी को परेशान कर सकते हैं। अब इसी कड़ी में भारत सहित दुनिया के अन्य देशों में चुनावों में इन भ्रामक एआई कंटेंट और डीप फेक को रोकने में माइक्रोसॉफ्ट, मेटा, गूगल एक्स और अमेजॉन जैसे 20 प्रमुख टेक कंपनियां मदद कर रही हैं। बता दें कि इन कंपनियों ने 2024 के चुनावों में म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस एमएससी के दौरान एआई के भ्रामक उपयोग से निपटने के लिए टेक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ताकि इसकी मदद से शातिर किसी भी मतदाताओं को धोखा ना दे सके। साथ ही चुनाव भी शांति के साथ पूरी करवाई जा सके।
बिहार में शराब तस्करी मामले में अब तक 10 लाख लोगों की गिरफ्तारी, फिर भी नहीं थम रहे मामले। वर्ष 2016 में ही बिहार में शराबबंदी लागू कर दी गई थी और तब से लेकर अब तक करीब 10 लाख से भी अधिक लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। साथ ही 7 लाख से अधिक लोगों पर आपराधिक मामले भी दर्ज हुए हैं। इतनी बड़ी कार्रवाई के बाद भी वर्ष 2023 में प्रदेश में करीब उनचालीस दशमलव छह तीन लाख लीटर शराब को जब्त किया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी पेश हुए राज्य बजट में मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन विभाग से जुड़े बीते कई सालों की कार्रवाई के विवरण में मिले हैं। इस विवरण के जरिए बताया गया है कि मद्य निषेध नीति के सफल कार्यान्वयन के लिए अप्रैल 2016 से नवंबर 2023 तक पुलिस और मद्य निषेध पदाधिकारियों द्वारा छापेमारी करते हुए अब तक कुल सात लाख नौ हजार और चार सौ छह अभियोग दर्ज हुए हैं। इस दिन तक बख्तियारपुर मोकामा ग्रीनफील्ड पर दौड़ेंगे वाहन। आने वाले मार्च महीने तक बख्तियारपुर मोकामा ग्रीनफील्ड पर गाड़ियों के दौड़ने की उम्मीद जताई जा रही है। यदि ऐसा होता है तो दो चरणों में आवागमन बख्तियारपुर मोकामा ग्रीनफील्ड फोर लेन से शुरू होगा। मार्च के अंत में बख्तियारपुर में मोकामा की तरफ से जाने वाले एक तरफ की सड़क को पहले चरण में शुरू कर दिए जाने की बात सामने आई है। फिर मई महीने में मोकामा से बख्तियारपुर की तरफ जाने वाली लेन को दूसरे चरण में शुरू करने की बात सामने आई है। बता दें कि एनएचआई द्वारा जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक 870 करोड़ रुपए से चौवालीस दशमलव छह किलोमीटर लंबे फोर लेन का निर्माण हो रहा, जिसमें से 41 किलोमीटर तक की सड़क तैयार हो चुकी है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, पेटीएम पेमेंट्स बैंक का संचालन करने वाली कंपनी कौन है? ऑप्शन ए है पेटीएम, ऑप्शन बी है 197 कम्युनिकेशंस, ऑप्शन सी है भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई। इसका सही उत्तर है 197 कम्युनिकेशंस। रविचंद्रन अश्विन से पहले टेस्ट इतिहास में 500 विकेट लेने वाले एकमात्र भारतीय क्रिकेटर कौन है? ऑप्शन ए है Virat Kohli, option B Anil Kumble, option C है सचिन तेंदुलकर, ऑप्शन डी है रोहित शर्मा। इसका सही उत्तर है अनिल कुंबले। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने फिजी में किनकी प्रतिमा का अनावरण किया है? ऑप्शन ए है सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन बी है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन डी है अटल बिहारी वाजपेयी। इसका सही उत्तर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। बिहार के रहने वाले वैद्यनाथ मिश्र यामी साहित्य जगत में किस नाम से जाने जाते हैं? ऑप्शन ए है दिनकर, ऑप्शन बी है नागार्जुन, ऑप्शन सी है मुंशी प्रेमचंद्र, ऑप्शन डी है गोपाल सिन्हा नेपाली।
इसका सही उत्तर है नागार्जुन। राष्ट्रकवि के नाम से विख्यात रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है सिमरिया, ऑप्शन बी है औराही हिंगना, ऑप्शन सी है मोरगांव, ऑप्शन डी है सिवान। इसका सही उत्तर है सिमरिया, Begusarai. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है राजीव कुमार, राजकिशोर महतो, शंकर मुखिया, सत्यजीत राय, प्रिंस वारसन्य, रंजीत मिश्रा, अतीक खान, मोहम्मद साकिर हुसैन, रानी कुमारी, संतोष कुमार, रवि शंकर, नौसाद रजा, सोनाली, छोटू राजा, नवल किशोर झा, विनोद कुमार मांझी, मंजू देवी, रवि कुमार राम, अमरजीत कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में सरकारी अस्पतालों की स्वास्थ्य सुविधा कैसी है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।